राहूल गांदी की भारत जोड़ो यात्रा 3 दिसंबर को राजिस्थान में प्रवेश करेगी इस यात्रा को सफल बनाने के लिए कॉंग्रेस के साथ साथ चातर संगठन एनेस यूआई भी पूरी तैयारियों में जुटा हुआ है इसी को लेकर अनेस यूआई की ओर से माटी यात्रा कैंपेंगी शुरुआत की गई है जिसमें अनेस यूआई के कारेकरता राजिस्थान के इताहसे किस थलो और धार्मी किस थलो की मिट्टी को एकत्रित कर जहलावार में भारत जोडो यात्रा राल गांदी का स्वागत करेंगे इसको लेकर नेस यूआई के प्रदेश अदिक्ष अभी शेक चौधरी ने राजिस्थान विश्विद्याले के गेस्ट हाउस में प्रसवारता की और यात्रा के पोस्टर का वेमोचन किया राहुल गांदी की भारत जोडो यात्रा आपसे कुछ ही दिनों में राजस्तान में प्रवेश करने जा रही है इसको लेकर जहां कॉंग्रेस पार्टी अपने इस्तर पर पूरी तयारिया कर चुकी है वहीं कॉंग्रेस की स्टुडेंट विंग एनस्युए भी इस यात्रा के श्वागत की तयारियों में जुट गई और इसके लिए एक खास अभियान इनोंने शुरू किया है और उस अभियान को लेकर बाचीत करने के लिए हमारे साथ अनस्युए के परदेशा अभिशेक चोधरी मौचूद है अभिशेक जी क्या खास ही यह है और इसके पीछे इस अभियान के पीछे क्या मक्षर है संस्कृति और सब्वेता की विबिन विशेष्टाओं से भरावा बारतवर्ष है ठीक उशी परकार राजस्थान विबिन विशेष्टाओं और तरह तरह की सांसकृतिक योग्यताओं से भरावा परदेश है राजस्थान की सबसे बड़ी विशेष्टा यहां की स्वरणी माटी है यहां के माटी के कंड कंड में शौरिय और वीर्ता की गाथा आपको गुंजाएमान है और सुनाई देगी भारत जोडो यात्रा लेकर देश में निकले देश के नेता राहूल गांदी जी अब अपने यात्रा के साथ राजस्तान पहुँच रहे हैं भारती राष्टी चातर संग्ठन के सभी जावाज साथी प्रदेश के वो इस्थान जो इस प्रदेश को पहचान देते हैं प्रदेश की संस्कृति और सब्यता को एक नए आयाम देते हैं उन मुख्य इस्थानों की माटी एन शौरिकरता इकटी करेंगे और उस माटी से भारत जोड़ो यातरा का स्वागत किया जाएगा अधर्णी राउल गान्दी जी का स्वागत किया जाएगा आज से ही इस कारेकरम की शुरुआ परदेश भर में एनशवाई के साथ यह द्वारा कर दी गई है परदेश के विबिन ऐसे स्थान जो प्रदेश को एक मजबूत पैचान देने में जिन स्थानों की भूमी का है जहां बड़े किसान अंदोलन हुए है जो बड़े आस्था के केंदर है जो देश बर के लोगों को आकर्शित करते हैं ऐसे प्रमुकिस्तानों से कई ऐसे इस्थान राजस्तान में हैं जिन से कांग्रेश की विचारदारा का बहुत विशेश जुडाव रहा है जैसे की बात करें अगर हम जयपूर की तो आजादी के बाद कांग्रेश का बड़ा अधिवेशन जयपूर में हुआ उस दोरान यहां गांधी नगर में जब वो अधिवेशन हुआ और यहां सब लोग इखटे हुए तो उस अधिवेशन के तोर पर महात्मा गांधी जी की याद में इस गांधी नगर की स्थापना हुई और यहां गांधी नगर रेलवे स्टेशन बना ऐसे ही जो बड़े बड़े इस्थान है जहां कांगरेश की विचारधारा कनेक्ट होती है ऐसे इस्थानों से एनश्याई के जाबात सिपाई माटी एकत्रित करेंगे और पुरे प्रदेश की स्वर्णी माटी से भारत जोडो यात्रा का स्वागत किया रही है और इस केम्पे के तोर पर भारत जोडो यात्रा का स्वागत किया जाएगा कैम्पेशन नेमी चंद के साथ एवन टीवी के लिए रमेश कुमावादा